केमिस्ट्री बाय संदीप सर्मा यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है इस वीडियो में आपको पढ़ाने वाला हूँ बहुत इंपॉर्टेंट और्गनिक की रेक्षिन जिसका नाम है अल्डॉल कंडेंसिशन अल्डॉल कंडेंसिशन का क्वेशन 12, competitive, neat, J, first grade chemistry या कोई भी भारत में chemistry का paper हो उस में definite आता ही आता है तो हम पढ़ते हैं अल्डॉल कंडेंसिशन Eldol Condensation कौन देगा Eldol Condensation के लिए जरूरी है Compound में होना चाहिए Alpha Hydrogen अब बच्चे ये तो याद करते हैं पर ये गलट tactic है बच्चे को याद होना चाहिए अगर Aldehyde, Ketone और Nitro Compound में Alpha Hydrogen है तो वो Dilute Alkali और HCL के साथ में Eldol Condensation देगा तो हम देखते हैं ये Acetone है और हम देख सकते हैं Acetone में ये भी 3 Alpha Hydrogen है और ये भी 3 Alpha Hydrogen है इसलिए Acetone Eldol Condensation देगा हमने देखा ये Acetone Eldol Condensation है और इसके पास 3 Alpha Hydrogen है इसलिए Eldeide भी देगा हमने देखा ये Nitro Compound है और Primary Nitro Compound में तीन अलफा हिड्रोजन है इसलिए ये भी देगा लेकिन ये टर्सरी कार्बन है नाइट्रो का और इसके पास एक भी अलफा हिड्रोजन नहीं है इसलिए नहीं देगा अब बच्चों हम आगए इस एसिट अफिनॉन के बास में तो ये तो कार्बोनिल ग्रूप है तो इसके पास तो तीन अलफा हिड्रोजन है पर इसके पास एक भी नहीं है लेकिन एक तो है ना इसलिए देगा अब आया ये बेंजोफिनॉन ये एंसियाटी का कोईशन है इसके पास भी अलफा हिड्रोजन नहीं है और इसके पास भी अलफा हिड्रोजन नहीं है अब alpha hydrogen ही क्यों क्योंकि alpha hydrogen निकालने के बाद में जो aldeide ketone या nitro compound का anine बनता है वो resonance से stabilize हो सकता है हो जाता है हम देखते हैं इस aldeide ने अपना ये alpha hydrogen बच्चों लूच कर दिया जो इस OH के साथ मिलकर H2O बना दिया तो देखो ये carbon anine बन गया अब ये carbon anine resonance stabilize है क्योंकि ये negative charge इस oxygen पर transfer हो जाएगा और double bond यहां पर हो जाएगा ऐसे compound जिसमें alpha hydrogen हो और acidic nature दिखाता है इनको हम carbon acid भी कहते हैं अब ये nucleophile बन गया ठीक है ना ये nucleophile aldeide के दूसरे molecule पर attack करेगा ये इस aldeide पर attack करेगा तो attack करेगा तो क्या होगा इस जगे पर तो positive charge है और oxygen पर negative charge है ठीक है ना तो ये जो negative carbon है वो इस carbon से attach हो जाएगा तो देखो इसने एक नया carbon carbon bond बना लिया ठीक है ना और जो ओर negative था उस पर जाकर H जुड़ जाएगा जो इस यहां से जो H निकला था तो ये बन गया LDL इसलिए LDL कहते हैं क्योंकि इसमें एक तो LDL ग्रूप है देखो ये LDL ग्रूप है और इसमें एक OH ग्रूप है इसलिए इसका नाम क्या रखा तो हमने दो बातें और क्या सीखी इस reaction का intermediate carbon iron होता है और इस reaction में नया carbon carbon bond भी बन जाता है कभी कभी question है ऐसे ही आ जाता है किस reaction में new carbon carbon bond फॉर्म होगा तो वो अल्डॉल हो सकती और तीसरी बात फिफ्थ बात nucleophilic addition reaction का example है या बच्चों याद रख लो aldehyde ketone की जितनी भी reaction है सारी nucleophilic addition reaction है इसका question जही नीट first grade teacher में definite आता है कैसे आता है ये aldehyde कौन सी reaction देगा और सामने लिखा होता है match करने के लिए तो कौन सी देगा nucleophilic addition reaction हम चलते है next example अब मैं अब बच्चों को आती है product बनाने में problem ठीक है ना तो मैं आपको important बात सुना रहा हूँ जो line जिसको ये line याद हो गई उसका aldehyde का product आसानी से बन जाए एक compound के alpha hydrogen को निकाल कर तो ये वाला alpha hydrogen है ना इसको निकाल कर दूसरे molecule के oxygen से जोड़ दो ठीक है ना तो जैसे हमने ये H निकाला और इस O को दिया तो आप देख सकते हैं ये बन गए और फिर carbon carbon में नया bond बना दो तो हमने यहाँ पर एक नया bond बना दिया और देखो aldeal product बन गए फिर से repeat करता हूँ एक molecule के alpha hydrogen को निकाल कर दूसरे molecule के O से जोड़ दो और दोनों के carbon carbon में bond बना दो अब जब हम इस product को heat करेंगे heat करेंगे तो ये OH के लिए ये alpha है ये भी बीटा है और ये भी बीटा है ये भी बीटा है लेकिन तो दो product बन सकते हैं लेकिन अंदर वाला हमेशा पहले जाता है ये हमने elimination reaction में सीखा था या आपको पता होगा कि secondary beta hydrogen पहले जाता है तो जब carbon में क्या हुआ ये conjugation में है इसलिए resonance से stabilize हो जाएगा इसलिए हमेशा बीटा hydrogen अंदर वाली side से जाएगा या फिर पहले tertiary जाएगा फिर secondary जाएगा फिर primary तो बच्चों हमने फिर से repeat करता हूँ एक molecule के alpha hydrogen को निकाल कर दूसरे के oxygen से जोड दो और carbon carbon में नया bond बना दो तो acetaldeide convert हो गया किसमें पहले aldol में और heat करने पर croton aldeide बन गया बच्चों aldol तक की reaction को हम सिर्फ aldol reaction कहते हैं जबकि croton aldeide या buttoinol तक वाली reaction को हम aldol condensation reaction को अब देखते हैं हम acetone की तो हमने ये acetone दिया बच्चों दौनों molecule कभी paper में नहाते हैं ये वाला molecule paper में hidden होको आपको से fake से ही करना है तो हमने देखा इसके पास ये भी alpha है और ये भी alpha है तो हमने क्या किया दूसरा molecule खुद लिख लिया तो second molecule हमने copy पर लिख लिया अब इसका alpha hydrogen mark किया इसका alpha hydrogen कौन सा ही है इसके hydrogen को निकाल कर दूसरे के oxygen से जोड दिया तो आप देख सकते हैं इतना molecule बन गया और फिर हमने जो ये CH2 रह गया था उसमें और इस carbon में bond बना तो बाकी पार्ट भी बन गया अब आप आपसानी से देख सकते हैं दौनों molecule अलग बन पिर हमने heat किया तो इस OH ने इस beta hydrogen से इस beta carbon से hydrogen लिया और इसके बीच में double bond आ गया इस compound को mesital oxide कहते हैं ये JEE के exam में आ चुका है और 12th के NCRT में भी है अब हम चलते हैं कि अगर हमने aldol condensation कराया और दोनों के पास ही alpha hydrogen है तो कितने product बनेगे तो अगर एक के पास alpha hydrogen है तो दो aldol product और दोनों के पास है तो फिर 4 aldol product बनेगे चार aldol product कैसे बनेगे हमने एक को A मान लिया और दूसरे को B तो एक में A A को देगा मतला same molecule same को देगा दूसरे में B B को देगा फिर तीसरे में A B को देगा और फिर B A को देगा तो बच्चो चार choice हो गई न ठीक है तो अब 12th के बच्चों से कहेंगे चारों product बना दो और competitive क बच्चों से कहेंगे कौन सा product इन चारों में से ज़्यादा बनेगा तो बच्चों वो product ज़्यादा बनता है जिसमें less reactive alpha hydrogen देता है और more reactive addition अब बच्चों फिर फस गए कि अब कैसे करें तो बच्चों हमेशा aldehyde aldehyde ketone से ज़्यादा रेक्टेव होता है तो aldehyde देगा addition और ketone देगा ketone देगा alpha hydrogen यह दोनों ही aldehyde आ गए तो तो जो छोटा वाला है वो तो देगा addition reaction और जो बड़ा वाला compound है वो देगा alpha hydrogen हम चले आगे और हमने कराई cross dental तो देखो इसके पास यह alpha hydrogen है और इसके पास यह alpha hydrogen है और यह भी है तो अब इससे total product बनेंगे चार अब देखना बच्चों कैसे बनेगा एक में यही इसी को देगा तो यह तो एक molecule हो गया और हमने दूसरे का H निकाल कर alpha H निकाल कर इसके oxygen से जोड़ देगा और second molecule यह बन गया जो अभी हम बना कर आएं जिसको aldol कहते है ठीक है अब हमने इस का product बनाया तो इसी ने खुद को दिया मतलब है acetone ने acetone को दिया तो देखो एक molecule यह आ गया अब दूसरे के alpha hydrogen को निकाल कर इसके oxygen से जोड़ दिया अब आपने क्या गया दूसरे molecule को इसको carbon से जोड़ दिया तो carbon carbon bond बन गया तो यह simple aldol है जिसमें same molecule participate करते है अब हम बढ़ेंगे cross aldol की तरब तो cross aldol में क्या होगा एक बार acetone acetaldeide को देगा और एक बार acetaldeide acetone को देगा तो हमारे पास पहला example है जिसमें acetaldeide को acetone दे रहा है तो देखो यह acetaldeide का molecule था और हमने acetone के alpha hydrogen को निकाल कर इसके oxygen से जोड़ दिया तो यह OH बन गया और acetone के molecule को alpha hydrogen निकाल कर बाकी इसके साथ जोड़ दिया अब दूसर फोर्थ प्रड़क्ट जिसमें acetaldeide acetone को देगा तो देखो बच्चों यह तो acetone का molecule है जिसमें इसके OH को H दे दिया और acetaldeide को H निकाल कर alpha H निकाल कर acetone अब हमारे पास बात आई इन दो चारों में से कौन सा प्रड़क्ट maximum बनेगा तो बच्चों वो प्रड़क्ट जादा बनेगा जिसमें aldeide या more reactive ने addition reaction दी हो और less reactive ने alpha hydrogen दिया हो तो हम देख सकते है किटन कम reactive होती है कम reactive होती है तो maximum product यह वाला बनेगा जिसमें B ने A को alpha hydrogen दिया है या acetone ने aldeide को alpha hydrogen दिया है और mostly जब exam में आता है तो इसकी choice भी third ही होती है अब हम जलते हैं aldol का next example discuss कर तो हमारे पास है propanel अब question यह है कि क्या propanel aldol condensation देगा yes हाँ देगा क्यों इसके पास alpha hydrogen है अब हमने क्या क्या दूसरा molecule खुद अपने पास से लिख लिए बच्चों कभी भी दोनों same molecule पेपर में नहीं दिये होंगे आपको यह पता होना चाहिए aldol में दो molecule participate करते हैं पेपर में तभी दो molecule दिया होंगे जब दोनों molecule different होंगे तो अब हमने पता लग गया देग अब हमने क्या क्या alpha hydrogen को निकाल कर तो alpha hydrogen कौन सा है यह बाला अब बच्चे यहीं गलती करते हैं कुछ बच्चे इसको निकाल कर जोड देते हैं इस alpha hydrogen को निकाल कर इसके O से जोड दिया तो बच्चों जब हमने इसके OH से जोड दिया तो आप देखो यह molecule यह रहा ठीक है ना प्रीन वाले ने अलफा हिड्रोजन दिया है और येलो वाले बॉक्स ने अलफा हिड्रोजन लिया है तो बच्चों ध्यान रखना कुछ बच्चे इसी है इस तरी को इससे जोड़ देते हैं और अपना प्रड़क गलत हो जाता है हम डिसकस करेंगे फिर एक नई प्राउड हम क्योंकि इसमें कार्बोनेल या अलडियाइट केटान है और इसके पास ये अलफा भी है और ये अलफा भी है अब हमने दूसरा मॉलेक्यूल खुद लिख लिया ठीक है और दूसरे मॉलेक्यूल में ये अलफा हिड्रोजन अब बच्चों क्या करते हैं इसके इस अलफा उसको वैच कर दिया अब इस carbon में और इस carbon में हम एक bond बना देगी ठीक है ना किस carbon में इस carbon तो इस carbon में और इस carbon में जब bond बनेगा तो आप green box में देख सकते हैं कि ये attach हो ठीक है अब हम इसको heat करेंगे heat करेंगे तो water molecule निकलेगा बीटा hydrogen से तो बच्चो एक बीटा तो ये है दूसरा बीटा ये है और तीसरा बीटा ये है ठीक है ना तो आप इससे तीन product बन सकते हैं ठीक है ना ये दो product same होंगे लेकिन ये वाला product different होगा तो बच्चो वही product ज़्यादा बनता है जिसमें next ring के सा बात में next ring से बिटा hydrogen जाता है तो इसमें बच्चो दो product बनते हैं आप एक product यहाँ पर double bond लगा कर और बना सकते हैं अब हम चलते हैं next problem के तो हमने देखा हमारे पास benzaldeide है और benzaldeide में alpha hydrogen नहीं है तो हमें लगेगा कि ये अल्डॉल नहीं देगा ये अकेला तो नहीं देग लेकिन acetaldeide के पास में alpha hydrogen है देख सकते हैं जब इसके पास alpha hydrogen है तो अब ये अल्डॉल देगा ठीक है यहाँ पर बच्चे कैनीजारों से confusion हो जाते हैं कैनीजारों में दोनों aldeide के पास alpha hydrogen नहीं होना चाहिए जबकि अल्डॉल में या तो दोनों के पास होना चाहिए और न को निकाल कर इसके हो से जोड दिया तो आप बच्चों देख सकते हो मैं green box में बंद कर रहा हूं ये molecule इतना है तो इसके जब हो से ह जोड़ा तो ये OH बन गया CH अब इसका जब CH3 alpha hydrogen देदेगा तो क्या बचेगा CH2 तो हमने CH2 CH2 को और extra जोड और जब गरम किया तो इस वाले बीटा से OH निकल गया और दोनों के बीच में डबल बॉर्ड आ गया और इस product का नाम है cinema LDI या फिर इसका आयूपिक नेम होगा थ्री फिनाइल प्रोब्टू इन अल अब बच्चों ये LDL है नहीं इस reaction को हम क्लेजियन स्मिट reaction कहते हैं इस reaction को हम कौन सी reaction कहते हैं क्लेजिय से बले कि एक क्लेजियन कंडेंसेशन होती है और एक क्लेजियन रेक्शन तो क्लेजियन रेक्शन में तो बेंजल डियाइट रेक्ट करता है लेकिन क्लेजियन कंडेंसेशन रेक्शन में एस्टर रेक्ट करता है तो बच्चों क्लेजियन कंडेंसेशन तब होगी कब होगी जब जब एस्टर रेक्ट करेगा हम discuss करने वाले हैं एक और important problem हमने reaction कराई formaldehyde और acetaldehyde की formaldehyde के पास alpha hydrogen नहीं है लेकिन हम देख सकते हैं acetaldehyde के पास में alpha hydrogen है तो अब alpha hydrogen कौन देगा यह देगा यह typical टिपिकल एलडॉल है तो अब इसके पास बच्चों कितने alpha hydrogen है तो आप देख सकते हैं मैं red arrow से आपको दिखा रहा हूँ तीर alpha hydrogen तो formaldehyde के तीन molecule इससे react करेंगे पहला H देगा तो यह CH2 OH हो जाएगा तो हमें यहाँ पर highlight कर देगा ठीक है फिर दूसरा देगा तो दो CH2 OH हो जाएगे फिर तीसरा भी देगा तो तीन CH2 OH हो जाएगे इस तरह acetaldehyde ने अपने तीन alpha hydrogen दे दिए पर यहाँ पर formaldehyde के molecule कितने थे चार्थ तो तीन तो यूज हो गए अब फूर्थ molecule आप देख सकते हैं यह रहाँ और यह तीनों CH2 OH बन चुके थे अब दौनों में से किसी के पास भी alpha hydrogen नहीं है ना तो इसके पास है और ना इसके पास है तो अब बच्चों कौन सी reaction होगी अब इसमें होगी बच्चों कैनी जारो reaction अब कैनी जारों में क्या होता है एक molecule acid में और दूसरा molecule alcohol में convert हो जाता है यह मैंने आपको कैनी जारों में पढ़ाया था तो अब कौन acid बनेगा तो बच्चों वहाँ मैंने बताया था कि छोटू acid बनता है छोटू का मतलब more reactive formaldehyde सारे aldehyde ketonum है सबसे reactive compound है तो बच्चों इस से तो क्या बन जाएगा formaldehyde से तो formic acid बन जाएगा और जो यह वाला aldehyde है यह देखो आप इस alcohol में convert हो जाए तो अब इसके अंदर कितने alcohol group double up हो गए इसके अंदर double up हो गए बच्चों 4 CH2OH group तो बच्चों कितने CH2OH बन गए चार अब इसकी reaction अगर हम HNO3 से कराते हैं HNO3 से कराते हैं तो 4OH हट जाएंगे और इसकी जगे NO3 लग जाएगा और इस molecule का नाम होगा PETN ठीक है ना Penta Erythrol Tetra Nitrate जो एक explosive का काम करता है जो क्या करता है explosive का काम करता है अब हम पढ़ेंगे J.A. Advance और First Grade Teachers के लिए Internal Adol Condensation तो Internal Internal Adol Condensation reaction काव होती है जब बच्चों एक ही compound में 2 L.D.I.D. या 2 Carboreal Group प्रेजेंट हों क्योंकि इसमें दोनों ही group प्रेजेंट है इसलिए Single Molecule ही Adol Condensation देगा अब दूसरी important बात जो competitive के काम आती है अगर Carbonyl Group 7 पे लगा हुआ है दूसरा Carbonyl Group का number 7, 8, 9 है तो फिर अंदर वाला Alpha Hydrogen जाएगा तो बच्चों कौन सा जाएगा ये वाला Alpha Hydrogen जाएगा और अगर Carbonyl Group 4, 5 पर हो 4, 5 पर हो तो फिर बाहर बाला जाएगा अगर ये Carbonyl Group 4 पे होता तो फिर ये वाला Alpha Hydrogen जाएगा अब हम देखते हैं आगे की कानी क्योंकि ये 7 है इसलिए अंदर वाला जाएगा तो हम सुरू करते हैं Product बनाना Product कैसे बनेगा 2 Carbonyl है ये वाला Alpha Hydrogen जाएगा अब ये जाएगा और दूसरे के O से जुड़ जाएगा और ये क्या है बच्चों CS3 तो देखो मैंने इसको CS3 मार्क कर दिया ये 1st अब 2nd वाला OH में Convert हो गया ठीक है 3rd वाला Carbon ये हो गया 4th ये हो गया और 5th ये हो गया और 6th ये हो गया अब 7th का 6 का जो Alpha Hydrogen जब यहां से गया था तो वो CH में Convert हो गया था तो 6 में और 2 के बीच में आप देख सकते हो Bond बन गया तो कहा Bond बना 6 और 2 के बीच में और जो Group बाकी बचे थे CO और CS3 वो आप देख सकते हैं बाहार हमने लगा दे तो Internal Eldol Condensation हो गया तो आप बचो ध्यान रखें कि अगर Carbonal Growth 4, 5 पे हो तो बाहार वाला 4 पे हो तो 5 वाला Alpha Edozen लो 5 पे हो तो 6 वाला लो और 6 या 7 पर हो तो फिर बाहर वाला लो 6 पर हो तो 7 वाला Alpha Edozen ठीक है ना अगर 7 पे हो तो 6 वाला लेंगे अंदर वाला अब हम देखते हैं एक नई Problem जो हमारे सामने तो हमने देखा इसके पास ये Carbonil Group है ठीक है यहाँ पर Alpha Edozen है नहीं लेकिन यहाँ पर एक Alpha Edozen आपको देख रहा होगा जिसको मैं Green से मार्ग करता हूँ तो ये अलडॉल दे सकता है ये Formal Diode का Molecule है जिसके पास कोई Alpha Edozen नहीं है इसलिए ये Alpha Edozen नहीं देगा लेकिन वो इसको दे सकता है तो जब इसने अपना Alpha Edozen दिया तो इसका O तो बच्चों किसमें Convert हो गया अब इसके Carbon पे कैसा चार्ज आजाएगा निगेटिव और वो निगेटिव चार्ज वाला Carbon इस Carbon से जाकर अटेच हो जाएगा तो आप देख सकते हैं इस CH2 ने कहां Bound बनाया इस से और हमें Eldol नहीं Ketol प्रड़क्ट बन गया Ketol इसलिए कहेंगे Ketol इसलिए कहेंगे Clayajan Reaction अलग होती है Clayajan Condensation में Aster in react करता है जबकि Clayajan Symet ayacetyl Dr. Benz idea क्लेज & Condensation सिर्फ वही compound दे सकते हैं वही Aster जिनके पास Alpha-Hydogen हो यह Aster Clayajan Condensation नहीं देगा क्योंकि यहाँ पर कोई भी Alpha-Hydogen नहीं है और यह कई बर Comptative examos में चुका है अब हमने देखा क्या ये ester, क्या ये ester klesian condensation देगा, yes, क्योंकि इसके पास alpha hydrogen है, हमने इसी molecule को repeat करके लिख लिया, और उसका alpha hydrogen, देखो बच्चों, ये मैंने mark कर दिया, red से, और highlight भी कर दिया, तो इसके पास alpha hydrogen था, और alpha hydrogen, अब ये hydrogen और ये O-C-2 ethoxy group, alcohol बनकर निकल जाएंगे, तो आप देख सकते हैं, निकल गया, अब क्या होगा, इस CO में और इस CH2 में bond बन जाएगा, तो bond कहां बना बच्चों, इस CO में और इस CH2, अब यहाँ एक important बात आ गई क्या, जब CH2, दो carbonil group के बीच में surrounded हो, बीच में रहता हो, तब इसको reactive methylene compound कहते हैं, और इसका नाम है, aceto acetic ester, ये first grade teacher और J.E. advance के बच्चों के लिए, बहुत important हो सकता है, क्योंकि उनके exam में आ सकता है,